आपने यह भी देखा होगा कि कंस्ट्रक्शन का काम करने वाले मजदूर और इंजीनियर और सिक्योरिटी गार्ड्स भी एक जैकेट पहनते हैं जो चमकती है। उस जैकेट में इस तरीके की कुछ ग्रे रंग की पट्टियाँ दिखती हैं। ये ग्रे रंग की पट्टियाँ भी रेट्रो रिफ्लेक्टर्स होती हैं जो रात में बहुत चमकती हैं। लेकिन इन पट्टियों पर जो रेट्रो रिफ्लेक्टर्स होते हैं वो ऐसे corner-cube retroreflectors नहीं होते हैं। इन पट्टियों पर अलग तरीके के रेट्रो रिफ्लेक्टर्स होते हैं जो कि कांच के बहुत छोटे-छोटे दाने होते हैं। इस तरह के रेट्रो रिफ्लेक्टर्स को समझने के लिए हम ये छोटे पारदर्शी कंचों का इस्तेमाल करेंगे। इन कंचों को हमने एक डिब्बे में रख दिया है और अंधेरे में इन पर रोशनी चमका रहे हैं। लाइट पड़ने पर ये कितने चमकीले दिखाई देते हैं। अलग-अलग दिशा से लाइट चमकाने पर भी ये कंचे काफ़ी चमकते हैं। कंचों के बजाय आप ये ऑर्बीज की बॉल्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो पानी पर डालने पर फूल जाती हैं। इसके लिए आपको पारदर्शी ऑर्बीज बॉल्स चाहिए होंगी। इन्हें कई बार मैजिक बीड्स भी कहते हैं। तो इस तरह के रेट्रो रिफ्लेक्टर्स में इस कंचे जैसे कांच के बहुत छोटे-छोटे दाने होते हैं जो रोशनी पड़ने पर चमकने लगते हैं। इनका इस्तेमाल कुछ चमकीली पट्टियों में और कुछ साइन बोर्ड्स में भी किया जाता है। गोल रेट्रो रिफ्लेक्टर कैसे काम करते हैं उसको हम एक चित्र की मदद से समझेंगे। तो यहाँ पर को एक ट्रांसपेरेंट मार्बल यानी कंचा है जो एक सतह पर लगा हुआ है और इस पर हम रोशनी चमका रहे हैं। इसका चित्र बनाने के लिए हम इसको जैसे समझेंगे वह स्थिति कुछ इस तरीके से होगी। तो मेरे बाईं साइड से इस पर रोशनी पड़ रही है और इसका जो हम चित्र बनाएंगे वह कुछ ऐसा है। तो यह सतह यह है, ये मार्बल है जो कि हमने काफ़ी बड़ा करके दिखाया है, ये बीच का बिंदु इसका सेंटर है और इस तरफ से प्रकाश की कई सारी किरणें आ रही हैं। पहली जो रेखा है वह क्योंकि इस मार्बल के केंद्र से की दिशा में है तो वह अंदर जाके सीधे गुजरती है, इसमें कोई रिफ्रैक्शन नहीं होता है। तो ये इधर बाहर से आई, कांच के मार्बल के अंदर गई और यहाँ पीछे की सरफेस से टकराई और यहाँ पर भी क्योंकि ये 90 डिग्री पर टकराई तो ये बिल्कुल वापस आ जाती है और इधर फिर से ये एकदम बाहर निकल जाती है। तो अगर कोई प्रकाश की किरण मार्बल के केंद्र बिंदु से गुजर रही है तो वो जिस दिशा से आएगी उसी दिशा में लौट जाएगी। लेकिन ऊपर वाली किरण के साथ क्या होगा, ये जब अंदर आती है तो ये मार्बल की इस सतह से ज़ीरो डिग्री का एंगल नहीं बना रही है, तो इसलिए इसकी डायरेक्शन में कुछ चेंज होगा, रिफ्रैक्शन होगा। ये किरण जब मार्बल से टकराती है तो अंदर की ओर मुड़ जाती है, उस पर रिफ्रैक्शन होता है पीछे की सरफेस से जब ये टकराएगी तो यहाँ पर को रिफ्लेक्शन होगा और जिस एंगल पर ये आई थी उतने ही एंगल पर रिफ्लेक्शन हो जाएगा दूसरी दिशा में। तो यहाँ मैं रिफ्लेक्टेड रे दिखाऊंगा और जब ये इस सतह से टकराएगी तो बाहर हवा में जाते वक्त यहाँ पर को एक और रिफ्रैक्शन होगा और इस बाहर आने वाली प्रकाश की किरण को मैं दूसरे रंग से दिखा रहा हूँ, तो ये इस तरह बाहर निकल जाएगी। तो जो किरण इधर से गई थी वह रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन के बाद इस दिशा में बाहर आ रही है और आप देख सकते हैं कि ये अंदर जाने वाली किरण और बाहर आने वाली किरण पैरेलल नहीं है, ये थोड़ा दूसरी दिशा में है। तो ऐसा ही इस किरण के साथ भी होगा, लेकिन ये पहली वाली किरण जितने ही एंगल पे नहीं मुड़ेगी। इस सतह पे एक रिफ्रैक्शन होगा, ये किरण अंदर को आएगी, यहाँ पर को रिफ्लेक्शन होगा और ये किरण नीचे जाएगी और फिर इस सतह पर रिफ्रैक्शन होगा और ये बाहर आएगी। तो ये किरण इधर से गई और इधर से बाहर आई। तो आप देख सकते हैं कि हमारी जो टॉर्च की रोशनी थी वो इस दिशा से आई, मार्बल पे पड़ी, लेकिन इसी दिशा में वापस नहीं गई, वो थोड़ी बिखर गई। और इसी वजह से गोल रेट्रो रिफ्लेक्टर से जो रोशनी बाहर आती है वो थोड़ी बिखरी हुई होती है, बिल्कुल पैरेलली नहीं लौटती है और हमें वो थोड़ी कम चमकदार दिखाई देती है। इसको हम एक एनिमेशन से भी समझ सकते हैं कि लाल रोशनी अंदर आ रही है और गोल रेट्रो रिफ्लेक्टर पे पड़ रही है और अपवर्तन और परावर्तन के बाद वो बाहर निकल रही है, जो काली रेखा से दिखाया है हमने। गोले पर जिस कोण पर प्रकाश की किरण गिर रही है उसके अनुसार परावर्तित होकर बाहर आने वाली किरण का कोण भी बदलता रहता है। और अगर हम बहुत सारी रेखाएं बनाएं तो आप देख सकते हैं कि अंदर आने वाली जो बीम है वो बाहर आने वाली बीम के पैरेलल नहीं है, बाहर आने वाली बीम अलग-अलग दिशा में बिखर गई है, इसलिए वापस आने वाली रोशनी थोड़ी बिखर जाती है और इन रेट्रो रिफ्लेक्टर्स की चमक कॉर्नर-क्यूब रेट्रो रिफ्लेक्टर्स से कम होती है और ये दूर से बहुत ज़्यादा दिखाई भी नहीं देते हैं। लेकिन इनका फ़ायदा भी है कि ऐसे छोटे-छोटे कांच के दाने बहुत आसानी से फैक्ट्री में सस्ते में बनाए जा सकते हैं। तो कॉर्नर-क्यूब रिफ्लेक्टर्स का अपना अलग इस्तेमाल है और फ़ायदे हैं, और इन छोटे गोल रेट्रो रिफ्लेक्टर्स के अलग इस्तेमाल और फ़ायदे हैं। कॉर्नर-क्यूब रेट्रो रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल माइक्रोवेव रडार में भी होता है।
हमने ये रेट्रो रिफ्लेक्टर्स पहले देखा था, जो कि इस कॉर्नर क्यूब रेट्रो रिफ्लेक्टर जैसा ही है। ये रेट्रो रिफ्लेक्टर मेटल शीट से बना हुआ है। तो जब माइक्रोवेव की किरणें रडार से निकलकर इससे टकराती हैं तो वो वापस रडार की ओर लौट जाती हैं और रडार को पता चल जाता है कि यहाँ पर कोई चीज़ है। लेकिन इसमें एक समस्या यह भी है कि अगर मैं केवल एक मेटल के रेट्रो रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल करूँ तो यह तभी काम करेगा जब इस दिशा से रडार की किरणें आ रही हैं। अगर कोई रडार इसे पीछे से ढूंढ रहा है या इस दिशा से ढूंढ रहा है तो वह इसे आसानी से नहीं ढूंढ पाएगा। तो इस समस्या का समाधान करने के लिए मैं ऐसे आठ रेट्रो रिफ्लेक्टर्स एक दूसरे से जोड़ देता हूँ और वह जो स्ट्रक्चर बनता है वह ऐसा होता है और इसको हम कहते हैं ऑक्टाहेड्रन। आप देख सकते हैं कि इसमें आठ रेट्रो रिफ्लेक्टर्स एक दूसरे से लगे हुए हैं। तो अगर मेटल शीट से बना ऐसा आठ रेट्रो रिफ्लेक्टर्स का ऑक्टाहेड्रन किसी बोट पर लगा दिया जाए और उसे इस तरीके से रखा जाए तो अब सामने से आने वाली किरणें इधर पड़कर लौटेंगी, इस तरफ से आने वाली किरणें इस रेट्रो रिफ्लेक्टर से वापस लौटेंगी और किसी भी दिशा से ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे पीछे कहीं से भी रडार इसे ढूंढना चाहे तो बहुत आसानी से इस रेट्रो रिफ्लेक्टर को ढूंढ पाएगा। मेटल से बने ऐसे रेट्रो रिफ्लेक्टर्स को उन जगहों पर लगाया जाता है जिन्हें रडार से ढूंढने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे समुद्र में जो बोट्स होती हैं। अगर उन बोट्स पर ऐसे मेटल के रेट्रो रिफ्लेक्टर्स लगा दिए जाएं तो कोई रडार उनको ढूंढने की कोशिश अगर करेगा तो उसकी माइक्रोवेव इससे टकराकर रडार की ओर वापस लौट जाएंगी और उस बोट को आसानी से ढूंढा जा सकेगा। इस सुंदर से ऑक्टाहेड्रन को आप छोटे साइज़ में भी बना सकते हैं और इसके लिए आपको सिर्फ तीन स्क्वायर कागज़ चाहिए होंगे और वो कागज़ थोड़ा मोटा होना चाहिए। इस रेट्रो रिफ्लेक्टर और रडार के सिद्धांत का इस्तेमाल सेना के जासूसी हवाई जहाज़ों में भी किया जाता है। जासूसी हवाई जहाज़ बनाने वाले इंजीनियर ये ध्यान रखते हैं कि हवाई जहाज़ की बाहरी सतह में गलती से भी क्यूब जैसा कोई कोना ना बन जाए, क्योंकि इस कोने को रडार की किरणें आसानी से ढूंढ लेंगी। तो इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि इस जासूसी हवाई जहाज़ का जो बाहरी सतह है वो बहुत स्मूथ है और उसमें कोई भी कॉर्नर-क्यूब जैसा कोना नहीं है और इसलिए रडार को यह बहुत आसानी से नहीं मिल पाएगा। तो आपने देखा कि परावर्तन के सरल से नियम का इस्तेमाल करके हम कितनी सारी समस्याओं का समाधान कर लेते हैं। हम सड़क और समुद्री यात्रा को सुरक्षित बना लेते हैं, दुश्मन को चकमा देते हैं और अंतरिक्ष में चांद की दूरी को सटीक तरीके से नाप लेते हैं।
तो आप भी इस चमत्कारी रेट्रो रिफ्लेक्टर को अपनी साइकिल पर देखिए, इस रेट्रो रिफ्लेक्टर को खुद बनाइए और अपने आसपास मौजूद अनेक तरीके के रेट्रो रिफ्लेक्टर्स को ध्यान से देखिए।